अच्छा मैंने रिसर्च की पती पतने से डरता क्यों है हमें जितनी भी तागते मिलती हैं सब ओरतों से मिलती है पैसा चाहिए लक्समिक जी के पास जाओ बुद्धी चाहिए सरस्वती जी के पास जाओ ताकत चाहिए दुर्गा जी के पास जाओ आदमी के पास छोड़ाई क्या है मेरे समझ में नहीं आ रहा हमारे संकर भगवान विश्णू भगवान बिल्कुल खाले बेठे हैं एक भी पावर नहीं है दोनों के पास में जिसे कहते हैं ना मिनिस्टर विदाउट पॉर्टफोलियो इसलिए एक जाकर विचारा पाढ़ पर बेठ गया और कपड़े भी कितने दिये पहनने को देखो इसे और उपड़ से गले में साप और डाल दिया थोड़ी एकसर बची थी जटा से गंगा और निकलुआ दी इतनी ठंड में पीने को मांगा तो विश पिला दिया ऐसा आदमित तांडव नहीं करेगा तो और बांसुरी बजाएगा दूसरे को सेसना आग पर लेटा दिया वो भी समुद्र में दूर दूर तक पीने का पाने भी नसीव नहीं हो सकता अच्छा बेचारा दोनों रोना भी नहीं रो सकते एक पाहड पर बेठा है एक सागर में लेटा है वरना दूखी पती आपस में बात करके मन हलका करी लेते एक हमारी जान को आ गया करवाचोत का वर्त पता नहीं लुगाई कब तोड़ दे इधर वर्त तूटा उधर पती का साथ शूटा क्योंकि पती की जिंदगी के लिए रखा जाता है इस देश में सो वर्त ऐसे हैं कि पत्नी ना रखे तो पत्नी का सेहत खराब हो जाता है एक वर्त भी साला ऐसा नहीं बनाया जो पत्नी रखे तो पत्नी को साला जुखाम भी हो जाए हम तो बदला भी नहीं ले सकते अभी करवा चोथ पर घर वाली बोली सोने का सेड दिला दो मैं बोला मैं तो नहीं दिलाओंगा वो बोली तोडू वर्त अंदर से रोटी ले आई बोली ला रहे हो कि अभी खाऊं मैं सोचा प्राण जाएंगे मैं ले आया विद्यसों में करवा चोथ के वर्त होते नहीं इसलिए वहां तलाख हो जाते हैं अभी मैंने साध्य की 25 वी वर्स गाठ मनाई अमरिका में होता तो 25 वी लुगाई की मना रहा होता है प्राण बोली लुगाई